हेलो प्यारे बच्चों, आज हम साइंस की वर्कशीट नंबर 80 करेंगे class 10th की कार्बन और उसके यौगिक रिवीजन वर्कशीट है ये। कार्बन अधातु है, प्रतीक है इसका सी, सर्वोत्तमुखी तत्व है और पॉइंट जीरो टू परसेंट है भू पर्पटी में और पॉइंट जीरो थ्री परसेंट है वायुमंडल में। सभी सजीव कार्बन यौगिकों के बने होते हैं। परमाणु संख्या छः है, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दो और चार। कार्बन चतुर्संयोजी है। कार्बन ना तो चार इलेक्ट्रॉन खोकर ना ही चार इलेक्ट्रॉन प्राप्त कर आयनिक आबंध बनाता है। यह हमेशा इलेक्ट्रॉनों के साथ साझेदारी कर आबंध बनाता है, यानी सहसंयोजी आबंध। कार्बन की सर्वतोमुखी प्रकृति। श्रृंखलन। कार्बन कार्बन परमाणु के बीच सहसंयोजी आबंध बनाकर लंबी श्रृंखला, शाखित श्रृंखला और वलय संरचना वाले यौगिकों का निर्माण करता है। कार्बन के परमाणु एक दूसरे से एकल, द्वि या त्रि आबंध द्वारा जुड़े हो सकते हैं। चतुर्संयोजकता। कार्बन परमाणु की संयोजकता चार है, जिसके कारण कार्बन चार अन्य कार्बन परमाणु, एक संयोजी परमाणु, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन और सल्फर के साथ आबंध बना सकता है। सहसंयोजी यौगिकों के गलनांक एवं क्वथनांक कम होते हैं क्योंकि इनके बीच अंतराणुक बल बहुत कम होता है। सहसंयोजी यौगिक विद्युत के कुचालक होते हैं क्योंकि इनमें आयन बनते ही नहीं हैं। अब आप ये देख सकते हैं इलेक्ट्रॉन्स का जो है इलेक्ट्रॉनिक स्ट्रक्चर या इलेक्ट्रॉन बिंदु स्ट्रक्चर है। तो हाइड्रोजन किस तरह से बॉन्डिंग करते हैं ये देख सकते हैं आप। हाइड्रोजन हाइड्रोजन के साथ जोड़कर कोवलेंट बॉन्ड कर रहा है, दो इलेक्ट्रॉन, एक एक इलेक्ट्रॉन दोनों शेयर कर रहे हैं। ऑक्सीजन दो दो इलेक्ट्रॉन शेयर कर रहे हैं, तो ऑक्सीजन में दो इलेक्ट्रॉन शेयर करेंगे तो डबल बॉन्ड बनेगा, एक इलेक्ट्रॉन शेयर करेंगे तो सिंगल बॉन्ड। नाइट्रोजन तीन इलेक्ट्रॉन शेयर कर रहा तो ये ट्रिपल बॉन्ड हो गया। आओ अभ्यास करते हैं, प्रश्नों को देख लेते हैं। प्रश्न एक, सहसंयोजी यौगिक विद्युत के कुचालक होते हैं, कारण बताओ। सहसंयोजी यौगिक विद्युत के कुचालक होते हैं क्योंकि ये आयन नहीं बनाते हैं। प्रश्न दो, कार्बन परमाणु उत्कृष्ट गैस विन्यास कैसे प्राप्त करता है? कार्बन परमाणु की संयोजकता चार होती है, यह सहसंयोजी आबंध बनाकर उत्कृष्ट गैस विन्यास प्राप्त करता है। यह कार्बन या अन्य तत्वों के परमाणु के साथ इलेक्ट्रॉनों का साझा करता है। प्रश्न तीन, जल की इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना बनाइए। तो आप ये देख सकते हैं जल की इलेक्ट्रॉन बिंदु संरचना। हाइड्रोजन अपना एक इलेक्ट्रॉन दे रहा है एक जल के ऑक्सीजन के साथ, ठीक है ना। दो हाइड्रोजन के हो गए, एक एक इलेक्ट्रॉन दोनों शेयर कर रहे हैं और ऑक्सीजन के आउटर मोस्ट में छह इलेक्ट्रॉन हैं। कार्बन चतुर्संयोजी क्यों है? कार्बन परमाणु के बाह्यतम कोश में चार इलेक्ट्रॉन होते हैं, इसलिए यह चतुर्संयोजी है।
प्रश्न पाँच, कार्बन के यौगिकों की संख्या अधिक क्यों है? कार्बन के यौगिकों की संख्या अधिक है क्योंकि कार्बन में संकलन का गुण होता है। इसकी संयोजकता चार होती है तथा यह कार्बन के साथ, कार्बन के तथा अन्य तत्वों के परमाणु के साथ सहसंयोजी आबंध बनाता है। प्रश्न छः, कार्बन को एक अद्वितीय तत्व क्यों कहा जाता है? कार्बन को एक अद्वितीय तत्व कहा जाता है क्योंकि इसमें संकलन का गुण होता है, चतुर्संयोजकता होती है तथा यह कार्बन के परमाणु के साथ और अन्य तत्वों के परमाणु के साथ सहसंयोजी आबंध बनाता है। प्रश्न सात, संकलन को परिभाषित कीजिए। कार्बन कार्बन परमाणु के बीच सहसंयोजी आबंध बनाकर लंबी श्रृंखला, शाखित श्रृंखला और वलय संरचना वाले यौगिकों का निर्माण करता है। कार्बन के इसी गुण को संकलन कहते हैं।